सिस्टम को कंट्रोल करता है, जो बूट लोडर का प्रोसेस सारे करता है, वो हमारा कर्नल है, जहाँ से हम लोग सारे प्रोसेस कंट्रोल करते हैं। और वो एप्लीकेशंस जो हम उसके ऊपर चलाते हैं, यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर जो एप्लीकेशंस हम चलाते हैं, वो एप्लीकेशंस हमारी ऑब्वियसली एप्लीकेशंस कहलाती हैं, जो कि यानी कि सपोज that कि मैं अगर जूम की कॉल वहाँ से ले रहा हूँ तो Zoom is the application for my operating system के वो एप्लीकेशन है। जितनी भी चीजें आप इसमें इंस्टॉल करेंगे, जो भी आप सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे, जो भी आप चीजें इंस्टॉल करेंगे एप्लीकेशंस, वो आपके पास जो है वो यूबंटू या किसी भी linux की ऑपरेटिंग सिस्टम की अगर बात कर रहा हूँ तो उसके अंदर जितनी भी टूल्स या चीजें चल रही हैं वो ऑब्वियसली एप्लीकेशंस है। तो एप्लीकेशंस को तो ऑब्वियसली सब अंडरस्टैंड करते हैं। ब्राउजर की बात करूँ, गूगल क्रोम की बात करूँ, गूगल फायरफॉक्स यानी सॉरी फायरफॉक्स की बात करूँ या किसी भी टूल की बात करूं जो कि वहां पर हम लोग एज एप्लीकेशन रन कर रहे हैं, सो सो वो भी जिस तरह हमारे पास linux में, विंडोज में हम किसी भी चीज यानी कि जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं उसको एप्लीकेशन कहते हैं, वहां पर भी हम जिस भी यानी कि चीज को इंस्टॉल करते हैं, सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हैं, हम उसको वहां पर भी एप्लीकेशन ही कहते हैं। So these are the very basic things जो कि जस्ट फॉर द रिवीजन मैं यहाँ पर हाईलाइट कर रहा हूँ। अच्छा, यहाँ पर जो एक बात याद रखना, linux के बारे में बड़ा एक कॉन्सेप्ट पाया जाता है कि Linux is totally free. It's not the totally free because Linux के अंदर भी लाइसेंस बेस आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम्स अवेलेबल हैं। बहुत सारी ऐसी Distributions है जो कि आपको जिनका लाइसेंस लेना पड़ता है, जिनमें एक बड़ी फेमस जो है वो आ, हमारे पास है जिसका नाम है रेड हैट। रेड हैट बहुत ज्यादा पॉपुलर है। अच्छा, उसका डिफरेंस क्या होता है? चले मैं एक डिफरेंस आपको बताता हूँ कि कम्युनिटी वर्जन उसको कहते हैं और एक होता है जो लाइसेंस बेस्ड वर्जन होता है जिसको एंटरप्राइज वर्जन कहते हैं। अब कम्युनिटी वर्जन में और एंटरप्राइज वर्जन में क्या डिफरेंस होता है? कम्युनिटी वर्जन वो होता है जिसको एक कम्युनिटी मैनेज कर रही होती है, जो कि ओपन सोर्स है, कोई भी उसको डाउनलोड करे, जिस तरह यूबंटू है, वो एक एक जो है वो कम्युनिटी बेस्ड मैनेज करती है, कम्युनिटी मैनेज करती है। सेंटोएस है या बहुत सारी और भी ओपन हमारे पास कम्युनिटी Distributions है जो कि हम यूज करते हैं। अच्छा, मैं Distributions की जस्ट एक स्क्रीन आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर linux के अंदर इतनी Distributions है कि शायद आपको शायद नाम भी आपने कभी ना सुने हो कि यार इतने अजीब अजीब से नाम और अजीब अजीब से उनके लोगों आपको नजर आएंगे, लेकिन ये इस वजह से है। एक बात याद रखना कि linux के अंदर अगर आप अपने नाम से कोई भी यहाँ पर बैठा हुआ पर्सन, कोई अदील या एहसन या अहमद या कोई भी बैठ के अपने नाम से भी अगर ऑपरेटिंग सिस्टम लॉन्च करना चाहता है तो वो कर सकता है, बिकॉज इस linux को आप अपने अपनी कंपनी के नाम से भी कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो पूरा आ, कह सकते हैं कि linux का जो कोड है और linux का जो पूरा उसका मुझे स्पेसिफिक वर्ड नहीं याद आ रहा, तो वो आपके पास ओपनली अवेलेबल होता है। आप उसको कन्वर्ट कर सकते हैं, उसको आ, क्या नाम है, यूज कर सकते हैं एज और और उसको कई कंपनीज करती हैं, कई कंपनीज अपने ही जो है वो कंपनीज अपने नाम से Distributions निकालती हैं और अपनी, यानी कि वो बेशक वो किसी ओपन नहीं करती, वो अपने सिर्फ विद इन ऑर्गेनाइजेशन यूज करती हैं। तो ये इस हद तक अवेलेबल होता है, इस हद तक यहाँ पर आपके पास कोड अवेलेबल होता है कि आप इसको अपनी कंपनीज के नाम से और अपने नाम से भी Distributions लॉन्च कर सकते हैं। लेकिन obviously you have to manage उसके उसके जो मुझे वर्ड फिर फिर भी बोला हुआ है कि आपको कोड लेवल के ऊपर आप जाके काम कर सकते हैं। अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन जो पेड डिस्ट्रीब्यूशन है, मैंने अभी आपको उसकी बात बता रहा था कि कम्युनिटी वर्जन में ये होता है कि सारी कम्युनिटी मिलके मैनेज कर रही होती है। कर्नल की बात कर रहा था एग्जैक्टली कर्नल के कर्नल आपके पास अवेलेबल होता है। अच्छा आपके पास ये अपॉर्चुनिटी होती है कि आप जब कंपनी यानी कि एक कंपनी है, जैसे मैं रेड हैट की बात करूँ रेड हैट ने क्या किया, अपना ऑपरेटिंग सिस्टम लॉन्च किया और उस ऑपरेटिंग सिस्टम को now they are providing the support as well. Community में आपको सपोर्ट इस तरह नहीं मिलती। कम्युनिटी में ये सपोर्ट होती है कि आपको कोई इशू आ रहा है तो आप एक कम्युनिटी में अप्रोच करेंगे whenever they are free and they will assist you. अगर वो नहीं अवेलेबल, अगर आपको असिस्ट नहीं करे तो they are not responsible to assist you. लेकिन जो कम्युनिटी यानी कि जो एंटरप्राइज एडिशन होते हैं उसमें आप पे करते हैं, लाइसेंस का पे करते हैं and they will assist you as well whenever you need it. वो अकॉर्डिंग टू द आप जो भी आपने उनका पैकेज लिया होता है या जो सी भी आप उनका लाइसेंस पे कर रहे होते हैं उसके accordingly they will assist you. तो चीज ये होती है कि लाइसेंस बेस्ड आपके पास एंटरप्राइज एडिशंस होते हैं और ओपन सोर्स जो आपके पास कम्युनिटी एडिशंस होते हैं उनमें आप कभी भी डाउनलोड कर सके। जिस तरह हम लोग मोस्टली कॉमनली जो सबसे ज्यादा यूज करते हैं वो यूबंटू यूज कर रहे होते हैं। मिंट मेरे लैपटॉप में है, आ, मैं मेरे पास जो है ड्यूल ड्यूल ऑपरेटिंग सिस्टम है। इस टाइम मैं जिस लैपटॉप पे आप लोग को ये सेशन पढ़ा रहा हूँ इसमें मेरे पास विंडोज भी है, मेरे पास मिंट भी है। तो माइट भी शायद आगे जाके मैं शायद मिंट पे शिफ्ट हो जाऊं ताकि आप लोगों को बेटर तरीके से linux का एक्सपीरियंस भी दे सकूं। आज मैं आप लोगों को डब्ल्यू एस एल की जो मैंने अभी एग्जांपल दी है आप लोगों को कि हम जो है A W S sorry A W S पढ़ा पढ़ा के ए डब्ल्यू एस का नाम आ जाता है, जिस तरह हम लोग विंडोज के ऊपर linux का क्लाइंट इंस्टॉल कर रहे हैं उस या उसको यूज कर रहे हैं, now we have an opportunity कि हम अगर मेरे पास linux operating system available है then I can use it. Otherwise उसमें और जो फिडोरा है बड़ा फेमस डिस्ट्रीब्यूशन है, रेड हैट तो मैंने बताया आपको, Debian one of the good distribution, CentOS बहुत से लोग यूज करते हैं। तो इसमें बहुत सारी अवेलेबल हैं, लेकिन आप लोगों ने इससे किसी से भी घबराना इसलिए नहीं है बिकॉज जो इन सब की बैकबोन है, जो इन सब के अंदर सब कुछ चल रहा है, जो कर्नल लेवल की चीज़ है वो linux है। और linux को ही आप लोगों ने आज समझना है कि अगर मैं यहाँ पर एलएस की कमांड लिखता हूँ तो वो एलएस की कमांड पूरे तमाम डिस्ट्रीब्यूशन में वही इंपैक्ट डालेगी। वही सीडी की कमांड से आप जो है वो स्विच कर सकते हैं और पीडब्ल्यूडी या जो भी कमांड्स आती है तो उन सबको हम उसी तरह ही ऑपरेट करते हैं, उसी तरह ही यूज करते हैं जैसे हम किसी एक ऑपरेटिंग सिस्टम यानी कि सॉरी डिस्ट्रीब्यूशन में यूज कर सकते हैं। ये डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन को अगर मैं इजी वर्ड में, किसी को नहीं पता तो मैं इजी वर्ड में डिस्ट्रीब्यूशन की एग्जांपल दे देता हूँ कि डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब होता है कि जिस तरह विंडोज के अंदर डिफरेंट वर्जन आते हैं। विंडोज के अंदर मैं ये कह सकता हूँ कि विंडोज पुरानी की बात करूँ, विंडोज एक्सपी भी थी, विंडोज एट सेवन भी आई, विंडोज एट भी आई, टेन भी आई, अलेवन भी आ गई। तो ये सारी, ये तो सारे एक यानी कि समझ लें कि इजी वर्ड में कहूँ तो ये विंडोज की डिस्ट्रीब्यूशन थी।
बनी उनके वर्जन उनका उनका बैकबोन तो एक ही रहा, लेकिन यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब असल में ये होता है कि linux के ऊपर आप अपने यानी कि टैग के साथ एक नई डिस्ट्रीब्यूशन क्रिएट करते हैं विद न्यू फीचर्स। उनमें कुछ डिफरेंसेस लोग डाल देते हैं। जिस तरह अगर मैं रेड हैट की बात करूं तो आप लोगों को यहाँ पर पैकेज मैनेजर में और यूबंटू के पैकेज मैनेजर में डिफरेंस नजर आएगा। वो हम लोग आगे जाके इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे, हम इंस्टॉलेशंस भी करेंगे तो आप लोगों को वहां पर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। तो मेनली समझने का पर्पज ये है कि Distributions linux के अंदर बहुत सारी टाइप्स को कह सकते हैं कि हम Distributions है और उन टाइप्स को हम यूज करते हैं फॉर our own use, ठीक है। इसके बाद अब जो मेन एक चीज है जिसको हम डिस्कस करेंगे वो है linux का एक, जिस तरह विंडोज के अंदर हमारे पास जब भी आपका विंडो इंस्टॉल करते हैं, कभी किसी ने, अब तो वैसे दौर खत्म हो गया विंडोज को इंस्टॉल करने का, बड़े इजीली लोग अब तो कंपनीज में से कंपनीज मोस्टली प्रोवाइड कर देती हैं आपको। अदरवाइज हम लोग बूट करते थे पहले सीडीज के थ्रू बूट करते थे अपने, यानी इंस्टॉलेशंस करते थे विंडोज की, फिर हम लोग यूएसबी के ऊपर आ गए कि यूएसबी को बूटेबल बना के हम यूज कर। तो जब भी कभी कोई ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होता है तो उसकी कुछ डिफॉल्ट जो है ना एक डायरेक्टरी स्ट्रक्चर क्रिएट होता है। डायरेक्टरी स्ट्रक्चर यानी कि उसकी फाइल सिस्टम क्रिएट होता है। जिस तरह अगर मैं आपको सी ड्राइव।